तो दोस्तों सबसे बेस्ट पार्ट मुझे स्कूटी का ये लगा कि इसके अंदर आपको ओबीडी का सिस्टम जो देखने को मिल जाता है, जिसके थ्रू आप अपनी व्हीकल को डायग्नोस करा सकते हैं अगर कल को कुछ बिगड़ती है स्कूटी। और ये वाला फीचर जो है बहुत ही बढ़िया बढ़िया हाई एंड बाइक्स स्कूटर्स में आता है और ये बहुत ही अच्छी चीज़ है कि इस रेंज के स्कूटर में ऐसा फीचर हमें देखने को मिल रहा है और टीवीएस ने बहुत बढ़िया काम किया है यहाँ पे। सो हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है आप सभी के? आए हो आप सब काफ़ी अच्छे होंगे। तो मेरे प्यारे भाइयों, आज की वीडियो में जो है हम बात करने वाले इन डेप्थ जो है बात करेंगे छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी चीज़ के बारे में TVS Ntorq की। और आज आप हमारी वीडियो में देखने वाले हैं TVS Ntorq का स्पेशल एडिशन मॉडल है, सबसे महंगा मॉडल है ये। इसके मैं प्राइसिंग के बारे में बताऊंगा, इसकी मैं सारी चीज़ों के बारे में बताऊंगा। इस मॉडल का नाम है सुपर स्क्वाड एडिशन मॉडल, जैसे कि आप अपने सामने देख पा रहे हैं। तो सबसे पहले स्टार्टिंग से मैं दिखा देता हूँ कुछ इस तरह का इसका लुक है स्कूटी का। एंड वीडियो में बने रहना एंड तक, क्योंकि मैं चाहूँगा कि आप इसकी एक एक चीज़ माइनर से माइनर चीज़ जो है मैंने एक्सप्लेन की है। माइलेज, प्राइसिंग, इंटीरियर्स, एक्सटीरियर्स, कैसे इसके लुक्स हैं, क्या कुछ इसमें क्वालिटी का मटेरियल यूज़ किया गया है, फ्रंट से कैसी है, बैक से कैसी है, ओवरऑल एक एक चीज़ के बारे में इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। चैनल पर जो जो नए आ गए चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं ऐसी बेहतरीन वीडियोस लाता रहता हूँ। तो बिना किसी टाइम वेस्ट किए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले मैं दिखा देता हूँ कुछ इस तरह का आपको स्कूटर देखने को मिलता है। ये है TVS Ntorq 125 CC engine scooter. साथ में सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ इसकी चाबी। ये है सुपर स्क्वाड एडिशन मॉडल, जो कि है सबसे महंगा। एक्स शोरूम प्राइस आपको इसको देखने को मिलता है एटी सिक्स थाउजेंड का। और इससे अगर आप तीन दो तीन हज़ार सस्ता मॉडल देखना चाहते हैं ntorq का, तो आपको मिल जाएगा TVS Ntorq race edition. सबसे महंगा मॉडल है ये वाला, जैसे जो आप अपने सामने देख पा रहे हैं। और TVS Ntorq की जो स्टार्टिंग है वो हो जाती है seventy two seventy three thousand के आसपास से। और ये मैंने बताया कि eighty six thousand ex showroom price है इसका। तो अब जैसे कि प्राइसिंग की बात हो गई है तो, तो अब मैं इसमें बता देता हूँ कि आपको इसके अंदर चीज़ें क्या देखने को मिलती हैं, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा जो है इसका प्राइस है। तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं फ्रंट से। तो फ्रंट में हमें जो है इसका कुछ इस तरह का लुक देखने को मिलता है। एवेंजर्स का लोगो आपको देखने को मिल जाएगा, क्योंकि ये एक एडिशन टीवीएस ने निकाला है सुपर स्क्वाड। तो इसके अंदर ये वाला जो मॉडल आप सामने देख पा रहे हैं ब्लैक पैंथर के थीम पे बनाया गया है। फ्रंट में आपको LED lights, day lights running देखने को मिल जाती हैं। साथ में हाई बीम लो बीम के लिए एलईडी दी गई है, जो कि काफ़ी अच्छा वर्क करती है। नीचे की तरफ आप देखेंगे हार्ड प्लास्टिक और जो कि मैट फिनिश में देखने को मिलता है, ब्लैक मैट में। ओवरऑल जो स्कूटर है ब्लैक के अंदर देखने को मिलता है। और यहाँ पे आपको जो है ग्राफिक्स पर्पल कलर के देखने को मिलता है, जो कि ब्लैक पैंथर के थीम पे। एवेंजर्स का लोगो आपको साइड में भी देखने को मिलेगा और काफ़ी जगह आपको रेफरेंसेस दिए जाएंगे यहाँ पे ब्लैक पैंथर के फ्रंट में आपको देखने को जैसे कि मिल रहे हैं यहाँ। और मैं एक बार जूम करके भी दिखा देता हूँ आपको। बहुत ही बढ़िया तरीके से जो ग्राफिक्स यहाँ पे इंस्टॉल्ड किए गए हैं स्कूटर के ऊपर। और ntorq की मेरे को पता है कि काफ़ी फ़ैन फॉलोइंग है, तो आप समझ ही रहे होंगे कि मैं किस हिसाब से मैं बात कर रहा हूँ। आपको फ्रंट में आपको जो है टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिल जाएगा, जिसका कि आउटपुट काफ़ी ज़्यादा अच्छा है।
बारह इंच के फ्रंट टायर्स आपको देखने को मिलेंगे अलॉय व्हील्स के साथ। फ्रंट में आपको जो है डिस्क ब्रेक देखने को मिलेगी, साथ में ntorq के जो है स्टिकर्स भी आपको यहाँ देखने को मिल रहे हैं रेड कलर की हाईलाइट के साथ। और टी वी एस के टायर्स आपको इसके अंदर देखने को मिलते हैं। यहाँ पे कुछ कुछ एलिमेंट्स हैं जो कि मैं आपको हाईलाइट करना चाहूँगा और यही चीज़ें ऑल ओवर the scooter हर जगह आपको देखने को मिल रही है। वो मैं आपको वीडियो में साथ साथ में बताता जाऊँगा कहाँ कहाँ आपको क्या क्या एलिमेंट्स सेम कैरी फॉरवर्ड हो रहे हैं। तो अब आ जाते हैं इसके स्पीडोमीटर की तरफ। तो स्पीडोमीटर इसका बहुत ही ज़्यादा इन्फोटे इन्फॉर्मेटिव है और ये है यहाँ पे हुक आपको देखने को मिल जाती है। और ये एक रेस ट्यून्ड जो है स्कूटर है, इसलिए यहाँ पे ज़्यादा जो हुक्स वगैरह नहीं प्रोवाइड की गई है। जैसे कि आपने देखा था जुपिटर के सीट के नीचे भी हुक होती है, तो यहाँ पे वो सब चीज़ें नहीं हैं। और पैर रखने के लिए कुछ इतनी स्पेस आपको देखने को मिलेगी। नीचे जो है पैटर्न कुछ इस तरह का आपको देखने को मिलेगा। अब हम आ जाते हैं ऊपर की तरफ। तो ये है इसकी चाबी हमने इंसर्ट कर दी है। यहाँ पे आपको ब्रांड ही देखने को मिल जाएगी। स्पीडोमीटर कुछ इस तरह का है, काफ़ी अच्छी जो है डिस्प्ले इसकी। और इको पावर का यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड आपको देखने को मिल जाता है, राइट हैंड साइड सारे इंडिकेशन देखने को मिल जाते हैं। और स्मार्ट कनेक्ट सिस्टम आपको इसके अंदर देखने को मिल रहा है, जिससे कि आप अपना फ़ोन कनेक्ट कर सकते हैं ब्लूटूथ के ज़रिए। तो ये सब फीचर्स थे। साथ में आपको टेम्परेचर देखने को मिल जाता है व्हीकल का, फ्यूल इंडिकेशंस देखने को मिल जाएगी, टाइम देखने को मिल जाएगा कितने किलोमीटर चली है कार आपकी ये स्कूटी, और जो स्पीड इंडिकेशंस वो तो आपको पता ही है। तो ओवरऑल ये सब इंडिकेशंस जो हैं काफ़ी ज़्यादा इन्फोटेन इन्फॉर्मेटिव हो जाती हैं। और यहाँ पे बटन्स दिखा देता हूँ मैं आपको। तो इंजन किल स्विच का बटन देखने को मिल जाता है। और एक मेजर हाईलाइट आपको मैं बता देता हूँ कि हैजर्ड लाइट्स के अभी यहाँ पे आपको बटन देखने को मिल रहा है। अगर आप बंद कर देंगे, चालू करेंगे तो आपके चारों इंडिकेटर एक साथ रन करेंगे। बहुत ही प्रीमियम फीचर लगा मुझे। और ये इसका एक्सेलरेटर, साथ में ये साइड में आपको शीशे देखने को मिल रहे हैं बहुत ही प्यारे और काफ़ी अच्छी सॉलिड फिट एंड फिनिश दी गई है यहाँ टी वी एस के द्वारा। एंड ये आपके हाई बीम, लो बीम और इंडिकेशंस के लिए, साथ में ये इंडिकेटर्स के लिए और ये हॉर्न के लिए। तो ओवरऑल यहाँ से ऐसा कुछ लगता है फीचर्स के मामले में, और बाकी फीचर्स आपको पता ही हैं। और ये बटन्स जो दिए गए हैं बहुत ही यूनिक तरीके से दिए गए हैं यहाँ, क्योंकि ये नीचे दिए गए हैं, किसी को दिखते नहीं हैं। और कोई आप जैसे अगर कोई बैठ रहा है या आप किसी अपने यार दोस्त को स्कूटी दे रहे हैं तो उसको मतलब छेड़खानी करने में समझ नहीं आएगा कि बटन कहाँ है। ऐसी बहुत ही बढ़िया तरीके से सेटअप किया गया है। तो बटन्स में आप यहाँ पे स्पोर्ट मोड देख सकते हैं। अगर आप स्पोर्ट मोड में चलाएंगे तो टाइमर वगैरह सेट कर सकते हैं आप, और कुछ कुछ आपको फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि स्पीड रिकॉर्ड करने का और कितने टाइम में आपने कितने किलोमीटर्स तय किए। तो ये थोड़े रेसिंग वाले टाइप्स जो है फीचर्स आपको यहाँ देखने को मिल रहे हैं। बहुत ही बढ़िया चीज़ लगती है मेरे को ये ntorq की कि इसमें रेसिंग वाले फीचर्स हमें स्पीडोमीटर में देखने को मिल रहे हैं। तो ओवरऑल कुछ इस तरह का यहाँ से इसका फ्रंट है और ये सब चीज़ें आपको यहाँ देखने को मिल रही है, जो कि काफ़ी हेल्पफुल रहती हैं स्कूटी को लॉन्ग ड्राइव पे ले जाने के लिए। अब हम आ जाते हैं साइड प्रोफाइल की तरफ। तो साइड से मैं आपको एक बार दिखा दूँ कि ये किस तरह की दिखती है, जिससे कि आपको थोड़ा लुक के बारे में पता लग जाएगा कि कितनी ये अलग है बाकी ntorq से। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि रेस एडिशन से भी ज़्यादा प्राइस है इसका, ये वाले मॉडल का। टी वी एस रेसिंग की ब्रांडिंग देखने को मिलेगी। और मैंने जैसे कि आपको पैटर्न का बताया था, तो जो फ्रंट में पैटर्न कैरी फॉरवर्ड हो रहा था, तो ये साथ साथ में यहाँ पे भी आपको कैरी फॉरवर्ड होकर देखता मिलेगा। और सिल्वर कलर की यहाँ पे आपको ट्रीटमेंट भी देखने को मिल रही है साथ ही साथ। और सारे जितने भी कलर्स हैं वो थ्रू आउट दी स्कूटर चलते जाते हैं, ऐसा नहीं कि कलर फ्रंट में है तो बैक में नहीं है, मतलब हर जगह कलर कॉम्बिनेशन अच्छी तरीके से बिठाया गया है। फुट स्पेक्स देख सकते हैं आप इसके। अब बात कर लेते हैं इंजन की, तो 125 सीसी इसका इंजन है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 9.3 पी एस की and 10.5 newton metre of torque, जो कि काफ़ी अच्छी है इस सीसी स्कूटर के लिए। और रियर में आपको सस्पेंशन जो देखने को मिलेगा वो देखने को मिलेगा हाइड्रोलिक सस्पेंशन, जिसमें कि रेड कलर की हाईलाइट आपको यहाँ देखने को मिल रही है। थोड़ा सा मैं आपको जूम करके भी दिखा दूंगा। साथ में इसकी एवरेज की बात कर लें तो 50 से 60 के आसपास आपको इसकी एवरेज देखने को मिलेगी। डिपेंड करता है ड्राइविंग कंडीशंस के ऊपर कि कैसी आप ड्राइव कर रहे हैं, तो उसके बाद वेरी कर सकती है। साथ में ये जो है आपको यहाँ स्पेस दी गई है की इंसर्ट करने के लिए, जिससे कि आप इसका फ्यूल टैंक खोल सकते हैं और जो है बूट खोल सकते हैं। फ्यूल टैंक की जो स्टोरेज है इसकी 5.8 लीटर्स का इसका फ्यूल स्टोरेज है। और यहाँ पे मैंने दिखा दिया है पैटर्न, आप देख सकते हैं यहाँ पे भी सीट पे भी कैरी फॉरवर्ड हो रहा है, यही वाला पैटर्न जो आगे कैरी फॉरवर्ड हो रहा था। और सीट कुछ इस तरह की आपको देखने को मिल जाती है रेड हाईलाइट्स के साथ। ये इसका बूट है, बूट लाइट आपको देखने को मिल जाती है। चार्जिंग पॉइंट यहाँ पे देखने को मिल रहा है, बहुत ही बढ़िया चीज़ फीचर, एक कमाल का फीचर यहाँ पे भी आपको देखने को जो है मिल जाता है। यूज़फुल, आप इसे यूज़ कर सकते हैं लॉन्ग ड्राइव के लिए। और OBD का मैंने आपको बता दिया, डायग्नोस सिस्टम भी आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है। और ये बड़ी सारी स्पेस आपको यहाँ मिल रही है अपने सामान वगैरह रखने के लिए, हेलमेट रखने के लिए। तो अब इसको कर देते हैं हम बंद। और सीट सीट के बारे में बता दूँ तो मैं इसकी सीट जो है काफ़ी सॉफ्ट है और सही रहेगी आपके लिए। जैसे अगर आप हाईवेज़ पे ड्राइव करते हैं, सिटी ड्राइविंग में भी सही रहेगी एंड हाईवे के लिए ज़्यादा अच्छी रहेगी। पीछे आप यहाँ पे देख सकते हैं ग्रैब ग्रिल्स दी गई हैं, ग्रैब हैंडल, और टैंक के लिए यहाँ पे कैप दिया गया है जिस पे कि ntorq की ब्रांडिंग आप देख रहे हैं। और रियर की तरफ ये मैंने जैसे कि बताया था आपको यहाँ सस्पेंशन सेटअप देखने को मिल रहा है रेड कलर की हाईलाइट के साथ। बैक में भी आपको 12 इंच के अलॉय व्हील्स और साइज़ देखने को मिल रहा है। यहाँ वेंट्स देख सकते हैं आप जो बनाए गए हैं, और इंडिकेटर्स साथ में यहाँ पे नंबर प्लेट की spacing. Single cylinder FI engine आपको देखने को मिलता है इसके अंदर। और मैं आपको बता दूं कि बैक में आपको जो है ब्रेक्स, ड्रम ब्रेक्स देखने को मिलती हैं। और सिस्टम जो है इसका कुछ इस तरह का है कि इसमें सिंक्रोनाइज्ड ब्रेकिंग सिस्टम देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी हेल्पफुल रहता है और स्किड्स के कम चांसेस रहते हैं इस सिस्टम के साथ। अब जो बात रही लुक्स की, ये सब फीचर्स तो मैंने आपको बता दिए, ये सब फीचर्स आपको ntorq में भी देखने को मिल जाते हैं, बट कुछ कुछ कम हो जाएंगे प्राइस रेंज के साथ।
एक बारी मैं आपको ओवरऑल वॉक अराउंड दे देता हूँ इस स्कूटर का, क्योंकि ये बेसिकली ऐसा स्कूटर है कि अगर आप रात को लेके निकलेंगे तो काफ़ी लोग इसकी तरफ जो है मुड़ मुड़ के देख सकते हैं। इसके जैसे ग्राफिक्स बहुत अच्छे लगे मुझे, और जो बेसिकली आप अवेंजर फ़ैन हैं तो आपको ये स्कूटर ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो ये मेरा रिव्यू था इस स्कूटर के ऊपर। आपको पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलना अपने चैनल को, क्योंकि मैं ऐसी वीडियोस लाता रहता हूँ। अगर आप राइड रिव्यू चाहते हैं इसका तो मैं वो भी जल्दी ले आऊँगा। मेरे को कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता देना, मैं राइड रिव्यू लाऊंगा। मिलता हूँ अगली वीडियो में, टिल then के लिए बाय।